क्या आप जानते हैं कि एक समय ऐसा भी आया था जब असूर देफताओं से ज्यादा शक्तिशाली हो गए थे क्योंकि देवराज इंद्र ने कुछ ऐसा किया था जिसके वज़े से सारे देफता श्रापित हो गए थे तो आज हम जानेंगे समुंद्र मंथन की कहानी जो हमारे हिंदू इतियास में सबसे इंट्रेस्टिंग कहानी है और इसका उलेक हमें भगवत पुरान, महाभारत और विश्टु पुरान में मिलती है तो चाय कॉफी लेकर बैड़ जाएए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सबस्क्राइब करती है समुद्र मंथन की कहानी शुरू होती है जब देवराज इंद्र और सारे देफता श्रापित हुए थे रिशी दुरवासा से एक बार रिशी दुरवासा देवराज इंद्र के लिए चरावे के तौर पे एक माला लेकर है और इंद्र ने इस माले को एकसेप्ट भी किया लेकिन इंद्र वो माला खुद पहनने के जगा अपने हाथी के दाथ पे लटका दिये बट इस फूलों की हार से जो खुश्बू आ रही थी उससे हाथी इरिटेट हो गया और इस हार को अपने दाथ से जमीन पर गिरा दिया और इस दुरवासा फ्रोधित हो गये और सारे देवताव को श्राप दे दिया कि वो अपनी शक्ती बल और भाग्यक हो देंगे और ठिक ऐसा ही होने लगा देवराज इंद्र और सारे देवता असुरों के गेंस्ट हर एक यूद हाडने लगे और धीरे धीरे असुरों के राजा बली ने सारे यूनिवर्स पे अपना कंट्रोल ले लिया बेबस इंद्र को पता था कि इस समस्या का समाथान से भगवान विश्नु ही बता सकते हैं तो देवराज इंद्र ने सारे देवताओं को लेकर भगवान विश्नु के पास गए और अपनी समस्या बताई सब कुछ सुनने के बाद विश्णु भगवान ने कहा कि ये तुम्हारे लिए संकट का समय है असुर बर रहे हैं और देवता घट रहे हैं लेकिन तुम्हें इस आपता का सामना फ्रेंडली तोर पे करना पड़ेगा भगवान विश्णु ने देवराज इंद्र से कहा कि अगर तुम अपनी शक्ति वापस पाना चाते हो तुम्हें श्रीराश आगर का मंथन करके अमरित को निकालना होगा और इस अमरित को पीने के बाद तुम्हें अपनी शक्तियां वापस मिल जाएंगी देवता इस समय शक्तिशाली नहीं थे तो इस बड़े कारियों को पूरा करने के लिए उन्हें असुरों की मदद चाहिए थी भगवान विश्णु ने देवराज इंद्र से कहा कि ये कारिय पूरी होने तक तुम्हें असुरों की सारी शर्ते माननी परेंगी और एक बार तुम अम्रित पीलो तो तुम अमर हो जाओगे और तुम्हारे पास असुरों को मानने की शक्ति भी वापस आ जाई भगवान के आदेश अनुसार इंद्र ने असुर राजा बाली को अम्रित निकालने के बारे में बताया और असुर राजा बाली ने देवराज इंदर के साथ सम्धोटा किया, और समुंद्रमंतन के liए तयार हो गए समुद्र को हिलाने के लिए मंद्राचल परवत को करची के तरह इस्तमाल किया गया और नागराज वासुकी को रसे के तरह लेकिन जबी भी परवत को पानी में डाला जा रहा था हिलाने के लिए वो हर बार फिसल कर समुद्र के नीचे चली जा रही थी और इसे रोकने के लिए भगवान विश्णु ने तुरन एक कछवे का रूप ले लिया और परवत को अपने पीट पर उठा लिया भगवान विश्णु का कछवा रूप उनका दूसरा उफ्तार है जो कुर्मा के नाम से जाना जाता है भगवान नारायन ने असुरों में देवी शक्ति और देवों में भक्ति की शक्ति डाल कर वासुकी नाग को गहरी नीन में सुला दिया ताकि उनको कोई तकलीफ ना हो असुर मुर्क थे, उन्हें लगता था वासुकी नाक को उनके मूँ के तरफ से पकड़ने से कुछ फायदा है और इसलिए असुरों ने देफता से कहा कि हम सबसे शक्ती शाली हैं और किसी से भी इंफिरियर नहीं है और इसलिए हम वासुकी नाक का मूँ का स्थान लेगे और इसी के साथ समुंद्रमंथन शुरू हुआ और मंद्राचल परवद भगवान कुर्मा के विशाल पीट पर घुमने लगा समुंद्रमंथन का पहला फल विश का था देव और असूर विश के फलेम में जलने लगे और उनका रेडियन्स और और आफ्रेड होने लगा और तब असूर और देवता दोनों ने मिलकर भगवान शंकर की अराधना की महादेव ने उनकी अराधना पर विश को अपने हाथ में रखा और पी लिये लेकिन उन्होंने विश को अपने पीट सक जाने नहीं दिया बलके अपने गले पे रोग दिये हलाहल विश को पीने के बाद शिव जी का गले का रंग नीला पड़ गया और इसलिए शिव जी को नीलकंड भी कहा जाता है हलाहल विश को पीने के समय शिर्जी के हाथ से थोड़ा सा विश प्रिप्पी पर भी गिरा जिसे साप बिच्चु जैसे जानवर पी लिए। वगवान विश्नु के आदेश से समुद्रवन्धन फिर से शुरू हुआ और समुद्रवन्धन का दूसरा फल निकला काम देनु गाई जिसे देवराज इंद्र ने विशी जमत अगनी को दे दिया जो परशुराम के पिता थे। उसके बाद निकला उचेस रावस जो एक साथ सर्डवाला उर्ता घोडा था जिसे असुरों के राजा बली ने रखा। फिर एक विशाल साधा हाथी निकला एरावत जिसे देवराज इंद्र ने खुद के लिए रखा। और एरावत के बाद प्रेशिस जेम पॉस्तबा मन निकली जिसे खुद विश्नु भगवान ने रखा। इसके बाद कल तो वरिक्ष और एक अपसरा निकली रंभा और इन दोनों को स्वर्ग में रखा गया। इसके बाद मा लक्ष्मी समुत्र से बहार आई और उन्होंने खुद विश्नु भगवान को चुना विवा के लि अमरित को देखकर देव और असुरों के बीच लड़ाई शुड़ो हो गई और असुरों ने धनवंतरी के हाथ से अमरित का कलश छीन कर ले लिया और खुद के बीच में लड़ने लगे। वो निराश होकर असुरों को लड़ते हुए देखते रहें देफताओं को निराश देखकर भगवान विष्टु ने तुरन सुन्दर मोहिनी अफ्तार ले लिया और असुरों के सामने प्रकट हुए असुरों ने मोहिनी अफ्तार का सुन्दर्ता को देखकर विचलित हो गए और वो मोहिनी को देखते ही रहे जब असुरों ने देखा कि मोहिनी अफ्तार उनके तरफ आ रही है वो अपने बीच की लड़ाई भूल गए और उनके सुन्दर्ता पे मोहित हो गए मोहिनी को देखकर पहले असुरों ने उनसे पूछा कि ओ सुन्दरी तुम कौन हो और कहा कि हमारे आपस की विवाद को आप मिटा कर अपने हाथ से हमें अम्रित पिलाओ और तब मोहिनी ने कहा कि देव और असुर तुम दोनों ही महारिशी कशप के पूतर के रूप में भाई हो और फिर भी तुम एक दूसरे से लड़ रहे हो मोहिनी बोली मैं किसी के वेवार में विश्वास नहीं करती तो तुम कैसे मुझे पर विश्वास कर सकते हो और मोहिनी के इजवानी को सुनकर असुरों के बीच उनके प्रती और भी जादा विश्वास जागा और असुरों ने मोहिनी से कहा कि हमें आप पर पूरा विश्वास है और आप जैसे बोलेंगी वैसे ही हम अमरित पीएंगे और ये कहे कर उन्होंने अमरित का कलश मोहिनी को दे दिया और कहा कि आईए सब मिलकर अमरित पीते हैं मोहिनी ने अमरित का कलश लिया और देव और असुरों को कहा कि वो अलग-अलग जाकर बैठ जाए असुर इतने confident थे कि वो अपने तारीफों के पुल बान रहे थे और इधर मोहिनी देवो को अमरित पिला रही थी असुर अपने तारीफ में इतने हो गये कि वो अमरित पीना ही भुल गये लेकिन राहु असुर ने मोहिनी के खेल को समझ लिया और वो देवता का रूप लेकर देवो के बीच बैठ के अमरित पी लिये जब अमरित राहु असुर के गले तक पहुँची तब चंद्रमा और सूरज ने कहा अरे ये तो राहु असुर है और ठिक उसी समय विश्नु भगवान ने अपना सुदर्शन चक्र निकाला और राहु असुर के सर को धड़ से अलग कर दिया लेकिन तब तक अमरित का एफेक्ट हो चुका था और इसलिए राहु का सर और शरीद दो ग्रह बन गए जिसे राहु और कीतु बोला जाता है और ये आकाश में स्थापित हो गए तो इस तरह विश्नु भगवान ने मोहिनी अफ्तार लेकर देवों को अमरित पिलाया और वहां से चले गए विश्नु भगवान के जाते ही असुर प्रोधित हो गए और देफताओं पर हमला कर दिया और ऐसे ही फिर एक बार देफताओर असुरों की यूच शुरू हुई जिसमें देवराज इंद्र ने बाली असुर को हरा कर अपना स्वर्फ लोग को आपस ले लिया समुत्र मंत्र की कहानी बहुत ही मज़ेदार एक और ऐसे ही मज़ेदार कहानी है भारत वर्ष की सबसे बरी कंत्र साधी का लोना चमार जानने के लिए ये वाली वीडियो देखे So this is Soham, until next time